चैलेंज इस्पोर्स और रेस बिल्डर्स की बीच में पहला मकाबला शुरू होने जा रहा है पहली गेन वहाँ पर हलके हाथों से इस गेन को खेल दिया है और स्ट्रेक को रोटेट करते विए स्वग बलिबाज योगेश तो आज के दिन की शुरुवात होती भी सिंगल से खाता खुला है योगेश भाईर ने और राइस बिल्डर्स का भी खाता खुलता हुआ BC4 फर्मेंट का ये मकाबला राइस बिल्डर्स और चैलिंज स्पोर्ट्स के बीच में पहला मकाबला और खेल की शुरुवात हो चुकी है पहली गेद वहाँ पर अविनाश चिलके की ऑफिस्टम से बाहर रही थी और हलके हातों से टैप कर दिया था उस गेंद को बले बाद योगेश भीर ने हमारे दोने ये ऑफिशल एंपेर निकलेश बजा गे और परलात पाडिल इस बार स्वीचीड लगाने की कोशिश की वहाँ पर लेकिन इस बार अच्छी गेंद रही थी थी थोड़ी सी नीचे की तरफ ये गेंद रही थी लेकिन इसके उपर स्वीचीड लगाने की कोशिश की थी बले बाद ने पहली दो गेंदे वहाँ पर अविनाश चिलके की बहुत ही बैतरीन परलाथ पाडिल जब बले बाजी के लिए आते थे तो हम अक्सर दिखा करते थे कि रेट कैप के साथ आते थे वो लेकिन इस वक्त पनामा कैप उन्होंने पहने हुए है लौर फुटास गेंद बहुत बहुत बल्या तरीकी से इस गेंद को खेल दिया वहां चाहे दो पर कि इस बार बहुत बड़ी आगेंद वहां पर हाव लेकर खेल खेलने की कोशिश की ती लेकिन एकार बैतरीन गेंद वहां पर रही है अविनाश्की इस बाराउन साइट की दिशा में टन कर दिया इस गेंद को वहां पर देखना है तुशार्शल के वहां पर मौजूद है तो थोड़ा से समर्कल इस वक्त खेलने की कोशिश की जा रही है आदोने भले बाज़ो द्वारा इसको रव तीन पर जा पहुंचा है पहले और का य के खेल चलता हुआ फिर से वहां पर क्रॉस दिलाइन इस बार खेल दिया इस गेंद को हाँ डिप में इस वक्त खिलाडी मौजूर फिर से सिंगल रेंड तो पहले वर में अच्छी गिंद बाजी देखने को मिली है अविनाज दौरा और सिर्फ जो रन खर्च की है अब तक चार तो बहुत ही बैतरी गिंद बाजी रही है पहले ओर में चैनल में जिसे हम कहेंगे गिंद बाजी देखने को मिली है अविनाज शिलके दौरा लेकिन अच्छी बात यह है रईस बिल्डर्स के लिए कि अभी भ दौनी उपनर बलेबाज वहां पर मौजुद है योगेश भीर और पर तमेश ठाक रहे और यह दौनी ऐसे बलेबाज है कि किसी भी स्थी में पहले ओर हो या फिर दूसरा हुआ रहे बहुत ही बैतरी बलेबाज लेकिन पहले ओर में हमने देखा कि थोड़ा से समाल कर बले दोकिये समय में भी थोड़ा स्योग करना होगा सबी तीम में आज के दिन जिन टीमों के मैचिस है तो समय में आप लोगों को सयो करना होगा पहला मकाबला तो अब शुरू हो चुका है राइस बिल्डर्स और चेलेंज स्पोर्स के बीच में यह पहले मकाबला उसके बाद अब इनाज दौर और अब दूसरे वर में इस वक्त गिन बाजी के लिए आते हुए प्रितेश पाटिल ओवर नुम्बर दो कब खेल शुरू होनी जा रहा है हाँ से प्रितेश गिन बाजी की शुरूआत करते हुए पर तमेश ठाकरे पहली गिन वहाँ पर सुलाख करने की कोशिश की थी इस गिन के उपर बले बाज ने बैटा की श्ट्रोक लगाना चाहते थे वहाँ पर पर तमेश ठाकरे तो डॉट गिन के साथ अपने ओवर की शुरूआत करते हुए प्रितेश पाडिल अब तक जिस तरह से खेल रहा है पहले ओवर में सिर्फ चार रहना और यह गिन डॉट तो अब तक अच्छी गिन बाजी देखने को मिली है चैलेंज स्पोट्स की तरफ से लेकिन इस बार देखना है प्रितेश की यह गेंद बहुत जादा आफश्रम से बाहर की तरफ वाइट तो आज के दिन की यह पहली वाइट गेंद इसकोर आगे की सकता हुआ इस एक रन की मदद से अब पाच पर जा पाँचाए पहली गेंद जहां पर बहुत बहुत बहु कोशिश की थी वहाँ बले बाद लेकिन इस बार बचने की कोशिश की गई है बहुत जादा बाहर की तरफ और वाइट गेंद इस बार देखना है गेंद की लाइन में और फेक देश गेंद को डिपी स्कॉर लेक के उपर से छेरानों के लिए बहुत ही खूबसरती श्ट्रोक आता हुआ इस वक्त बले बाद पर तमिश ठाकरे के बले से यह देखे किस तरह से गेंद की लाइन में आकर इस गेंद को फेक दिया एच्छे रनों के लिए आज के दिन का पहला बड़ा हिट छे रन इसको तेजी आगे दोड़ता हुआ इ है यार रन उपर है आज बहुत बैंति नितरी कि इस वहाँ डिल ऐस गेंद को अलाकि पिछली गेंद के उपर भी सी तरह से श्ट्रोक लगाने की कोशिच किती लेकिन मिस्कर बैटे थे गेंद की लाइन को वहां परतमिश लेकिन इस बार अच्छी तरीके से इस गेंद को खेला है और पहला बड़ा हिटा आता हुआ परते में श्ठाकरे के बल्ले से पिर से इस बार देखना है उचाई ज्यादा और लंबाई भी ज्यादा ये गेंद भी जा रही है मिड़ विकिट के उपर से छे रनों के लिए लगातार दो गेंद उपर दो सिक्सरा आते हुए परते में श्ठाकरे के बल्ले से पहले और में जिस तरह से अपनी बाड़ी के खोला हुआ वहाँ पर बल्ले बाजो ने अब पूरी तरह से सेट हो चुके और लगातार बैक टू बाजी देखने को मिल रही है परतमेश दुआ रहा है जैब जरंग चशक 2023 पहला मकाबला यह चलता हुआ बीसी फोर फार्मेट का रेज विल्डर्स और चैलिंज स्पोर्स के बीच में और अच्छी शुरुआत यहां पर 17 रन बिना किसे विकिट के नुकसान पर टीम के क्य कर दो इस बार देखना है फिर से वहां पर प्रतेश की ये गेंद वाइट इस वहर में अब तक दो वाइट गेंदे की है प्रतेश पार्डेल ने कई ना कई बल्ले बाद से बचने की कोशिश की जा रही है अलगाता राओ प्रतेश पार गेंदो को रख रहे है वाँ पर प्रतेश फिर से वहां अंसाइट की दिशा में खेलने की कोशिश की थी बल्ले बाद लेकिन इस बार अच्छी गेंद रही है वाँ पर लेगबाई की रुप में ये सिंगल रना आता हुआ इसको रब 19 पर जा पहुचा है राइस बिल्डर्स अपना 12 मेनी यहां पर भेज़ने आपको बहुत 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 इस बनाया था है यहां पर इस वक्त गेंद बाद प्रतेश ने गेंद की लाइन को पुरी तरह से मिस्स करते हुए इस वक्त बले बाज योगेश भेर लगातार दो गेंद उपर दो सिक्षार लगने के बाद अब अच्छी गेंद बाजी देखने को मिलती हुए प्रितेश पाडिल द्वारा इस बार हाफ ली पर लेकर इस गेंद को टन कर दिया वहाँ पर दिखना है अच्छाए पाड़िल वहाँ डीप में मौजूद है जब तक गेंद को फिल्ट करते हैं उसी बीच इस बार सिंगल रंट तो ओवर कि समाप्ती होते भी दो और कि समाप्ती और अब तक जो रन बना ह अधान और कि दिया गया है जूए अब तक दो और कि समाप्ती हो चुकि है और उनका जो ट्वेसम मैं है हमारे कमेंटरी बॉक्स में हा मौजुद नहीं तो इसलिए दो रंगा पैनल्टी दिया गया है आप फिल्डिंग लगानी तुरंती चैलेंज स्पोर्ट्स पहले वर में जा अविनाश ने चार अन खर्च के तो इस वर में पृतिश पाटिल के वर में 16 रना दोर की समाप्ती और बिना किसी विकेट की नुकसान पर 20 रन कि अब तक बले बाजी की और तीन रन पर बले बाजी करते हुए दो शिक्सर लगा चुके और वो इसरे वर में होवन गिन बाजी के लिए आते वे सामना करेंगे योगेश पहली गिन महाँ पर वी की शकल में इस गिन को खेल दिया है लंगाफ की दिशा में देखना है खिलाडी वहाँ पर मौजूद है और दिमे कदमों से इस बार सिंगल रंड पुरा करते वे बल्ले बाज तो ओवर नमबर तीन का भी हाँ से खेल शुरू चुका है और सिंगल रंड पुरा किया इस गिन के उपर एक बार फिर से अब श्ट्रैक पर आते वे परते में श्ठाकरे पिछले वर में अच्छी बल्ले बाजी देखने को मिली थी लगातार दो गेंद उपर दो शिक्सर लगाये थी अब देखना है कि ये अच्छा बैटल रहेंगा एवन पवन और परत्रमश ठाकरे के बीच में हलके हातों से इस बार कट कर दिया इस गेंद को देखना है वहाँ पर बहुत दूर से अवीनाश शिल के आते वे और अब जाकर गेंद को फिल्ड किया उसी बीच दो रन इस गेंद के उपर अच्छी फिल्डिंग इस वक्ट देखने को मिलती भी काफी फासलात है कि यह तो महाँ पर अवीनाश ने ओफिस्टम से बाहर की तरफ यह गेंद रही थी और हलके हातों से सॉफ्ट हैंड का इस्तिमाल किया हमाँ पर बलेबाज ने रंगनात तरे साब इस वक्त हमारे बीच में मौझू दे आपको हमारे व्याइपी डाइस प्याना इस बार देखना है कवर की दिशा में बहुत ही खुबस्रत इस्ट्रोक लगाया फिर से अच्छी फिल्डिंग मापर लेकिन इस बार पैरों का इस्तिमाल किया और तेज का कवर की दिशा में खेल दिया था हला कि एक बार फिर से अच्छी फिल्डिंग देखने को मिली है वाँ पर इन तीन रनों की मदद से अब स्कूर 26 26 पर जा पहुंचाए लेकिन बहुत ज्यादा इस बार बाहर की तरफ यह गेंद वाइट बाहर की तरफ गेंद को निकाला था लेकिन जो गेंद की लाइन थी वह बहुत ज्यादा ऑफिस्टम से बाहर की तरफ यह गेंद रही थी वही कारण्ट है कि एमपायर परलात पाडली ने इस गेंद को वाइट करार दिया लेकिन इस बार अच्छी गेंद बहुत ज्यादा दो पैरों के बीच में गैब बना लिया था वहाँ बले बाज ने, दो पैरों के बीच में इस गेंद, ये देखे किस तरह से निकल गई है, डॉट, इस बार हुक करने की कोशिश की वहाँ पर मिश्ट है, मिश्ट रोक है, लेकिन अच्छी फिल्डिंग वहाँ पर योगेश उमेश दलवी द्वारा, शॉट गेंद ये और उसको हुक करने की कोशिश की थी बले बाज योगेश ने, इस बार देखना है, वहाँ पर पुल किया इस गेंद को, और डीप में हुआ कि लाड़ी मौजूद है, और इस वक्त विकेट गिरता हुआ और पारी समाप्त होती ह भी योगेश भुएर की, बड़ा हिट लगाने की कोशिश की वहाँ पर बले बाजने लेकिन उतनी बाहतर टाइमिंग नहीं रही थी, तो पहला विकेट गिरता वाराइस बिल्डर्स का और क्याप्टन योगेश भुएर इस वक्त आउड़ो कर वापस लाटते वे, 27 रन पर पहला विकेट गिरा है, एक छोटी सी पार्टनर्शिप देखने को मिली है, परतमिश ठाकरे और योगेश भुएर की बीच में, लेकिन पहला ब्रेक थुरो दिलाया है, पवन केने ने अपनी टीम को, इसके बाद जो होने वाला मकाबला है, महेंदरा स्पोर्ट्स के कैप्टन और न्यू बी इंडियन के कैप्टन टॉस के लिए आपको आना है, आज के दिन का दूसरा मकाबला रहेंगा, महेंदरा स्पोर्ट्स और न्यू बी इंडियन के बीच में रहेंगा, जबकि ये पहला मैच चलता हुआ, रेस बिल्डर्स और चैलेंज स्पोर्ट्स के बीच में ये मकाबला, आज बाटने के बाटने के बाद साहिल शेक, तीन वर की समावती स्कोर 27 रन एक विक्ट गवाने के बाद रैस बिल्डर्स इस मैच में तौज जितकर पहले बैटिंग का उनका फैसला और ठीक साबित हुआ है जिस तरह से यहाँ पर परतमेश ठाकरे बल्ले बाजी करें और अच्छा साथ दिया था योगिश भीर ने पहल शेक योगिश भालेकर योगिश भालेकर योगिश भालेकर ओवर नमबर चार लेकर आते वे सामना करेंगे परतमेश ठाकरे अपने श्टेप में चुके वहाँ पर योगिश भालेकर राइस बिल्डर से खेलते वे नजर आएंगे चोईस फिलर रहे थे वह और उसी भी जुहाँ पर कमाल का श्ट्रोक बहुत एक बार फिर से आता हुआ पर तमेश ठाकरे के बल्ले से अपने इनिंग का तीसरा सिक्सर लगाते हुए यह देखे किस तरह से यहां पर यह श्ट्रोक लगाया है योगिश भालेकर की पहले गेंद और इस गेंद को बेज दिया है वाइडिश मेंडू के उपर से छे रनों के लिए कमाल की बल्ले बाजी देखने को मिल रही है इस वक्त पर्थमेश ठाकरे द्वारा इसकोर तेजिस आगे दोड़ता हुआ तैटीस पर एक विकेट गवाने के बाद राइस बिल्डर्स तीन सिक्सर लगा कर अब तक पच्शीस रन पर बल्ले बाजी करते हुए तो एक बार फिर से खेल की शुरुआत होती हुए इस बार देखना है वहाँ पर योगेश की ये गेन रन के लिए निकले तेज कदमों के साथ दोनों ही बल्ले बाज और सिंगल रन पुरा करते हुए इस गेन के उपर तो वाइड गेन वन प्लस वन टू रन दो रन आएंगे इस गेन के उपर लेकिस्टम से बाहर के तरफ ये गेन को रखीती हुआ पर योगेश भालेकर ने वाइड गेन इस बार रही है तो पहले गेन के उपर जा सिकसर लगा इस बार वाइड गेन रही है और इसकोर इन दो रनों की मदद से अब 35 पर जा पहुचा है इस बार देखने है स्लॉक करने की कोशिश की वहाँ पर और उचाई ज्यादा है लंबाई कम और विकेट गिरता हुआ साहिल शेक इस वक्त आउट वाकर वापस लटते भे तो दूसरा विकेट इस वक्त गिरता हुआ राइस बिल्डर्स का यह देखिए किस तरह से वहाँ पर इस श्ट्रोक के खिलने की कोशिश की थी शफाल होकर इस गेन को एक बार फिर से मिट विकेट की दिशा में खिलना चाहते है लेकिन बहुत बढ़िया क्या पर समाप्त क या तुशार शिलके ने साहिशेक इस वक्त कोई रन नहीं बनाया उन्होंने और शुनने के चैश्मा पायन कर वापास लोडते वे तो दूसरा विकेट गिराए राइस बिल्डर्स का जय बजरंग चशक 2023 पहला मकाबला चलता हुआ यह रैस बिल्डर्स और चैलेंज स्पोर्ट्स के बीच में बीटीसी के माद्यम से यह टेलीकास दिखाया जा रहा है बीटीसी रोहन तरे परपरेटर नहीं बल्लेबाज आये अक्षे थेटे महेंदरा स्पोर्ट्स के क्याप्टन और न्यू बी इंडियन के क्याप्टन टॉस के लिए आना है दूसरा मैच आज की दिन का रहेंगा महेंदरा स्पोर्ट्स और न्यू बी इंडियन के बीच में रहेंगा दोने के अप्टन टॉस के लिए आपको आना है विकेड लेने के बाद योगेश भाले करना है बले बाद अक्षय इस बार देखना है योगेश की ये गेंद बहुत ज्यादा ऑफ्ष्टम से बाहर की तरफ वाइट एंगल बनाने की कोशिश की लेकिन बहुत ज्यादा बाहर की तरफ ये गेंद रही थी इस ओवर में दू देखने हैं वहाँ पर इस बार ची गेंद रही है क्रॉस दी लाइन खेलने की कोशिश की थी वहाँ पर बले बाज अक्षाय ने इदे की किस तरह से क्रॉस बैटर रिष्टों खेलना चाहते थे लगबग ऑफ स्टम की गेंद को ऑन साइड में घिशने की कोशिश की थी इस बार देखने हैं वहाँ पर क्या कुछ हो पाता है और देखने है सवाल पूछा जा रहा है वहाँ पर और विकेट आउट हो गए वहाँ पर बले बाज अक्षाय थेटे तो तीसरा विकेट इस वक गिरता हुआ रहिस बिल्डर्स का स्टम करने की कोशिश की थी वहाँ पर बले बाज अक्षाय थेटे ने ये देखिए किस तरह से वहाँ पर बेटर गिश्ट्रोक स्टम करना चाहते थे तो दूसरे बले बाज अपना खाता नहीं खोल पाई से पहले हमने देखा कि साइल शेक शुन्ने पर आउट हुए और अक्षाय थेटे इस वहर में भले ही दो वाइट गेंदे और एक सिकसर लगा लेकिन दो विक्टे भी हासिल की है योकेश भाले करने नहीं बले बाज आकाश पाटिल मैं फ्रॉम देवरुंग तीन विक्टे गवाने के बाद रैस बिल्डर्स ने अब तक रन बनाई है 36-36 रन एक सिरफ पूरी तरह से समाले रखा है पर्थमिश ठाकरे ने जबकि योगेश आउट होकर वापस गए और साइल और अक्षाय थेटे नहीं बले बाज आकाश पाटिल ओवर नमबर चार का खेल चलता हुआ तीन विक्टे गवाने के बाद 36 रन महिंद्रा स्पोर्ट्स के कैप्टन आ चुके है शुरेश पारदी न्यू बी इंडियन के कैप्टन आपको भी टॉस के लिए आना है ऐसे यह और भी वीडियोस के लिए चानल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकोन को दबाज आपको पारदी नहीं बले बाज आकाश पाटिल सामना करते हुए योगेश भालेकर का विकिट लेने के बाद इस बार स्वीचीट लगाने की कोशिश की वहाँ पर और एक और विकिट तो बहुत बढ़ी है गिंदबाजी यहाँ पर देखने को मिल रही है योगेश भालेकर दुआरा इस बार में अब तक तीन विक्टे हासिल कर चुके है इदे किस तरह से आउट हुए वहाँ पर बले बाज योगेश भालेकर आकाश पाटिल स्विचिट लगाने की कोशिश की लेकिन मिश्टाय मिश्ट्रो खेल बैड़ और दूसरा क्याच इस वक्त समाप्त करते वे परशांत पाटिल उर्फ गोट्या हैट्रिक परबाद चुके है योगेश भालेकर हलाकि अब तक इस और में तीन विक्टे हासिल कर चुके है वो नहीं बल्लिबाज जीतु तरे है ट्रिक गेंद का सामना करने के लिए जीतु तरे मैंन फ्रम अंजूर आते ही साथ नहां पर देखना अंसाइड में इस गेंद को खेल दिया और हैट्रिक हैट्रिक पूरी करते हुए इस वक्त योगेश भालेकर तो लगातार तीन गेंदो पर तीन विक्ते हासिल की योगेश भालेकर ने अब कई न कई थोड़ी सी कटना या आती वी रैस बिल्डर्स की तरफ जी तु तरे भी इस वक्त आउट होकर वापस लौटते वे अब देखिए और्गनाइजिंग कमेटी का ऐसा काईना है कि पैनल्टी जो स्रिफ एकी रहेंगे ट्वेल्ड में नहीं है उसके लिए पैनल्टी मिल चुकी तो अब ड्रेस के लिए पैनल्टी नहीं दी जाएंगी या और्गनाइजिंग कमेटी का काईना है तो जीतु तरे भी इस वक्त आउट होकर वापस लोटते वे और हैट्रिक कम्प्लिट की हमाँ पर योगिश भाले करने बहुत बढ़िया गिन्द बाजी देखने को मिली है चार विक्टे हासिल की और नौरान खर्च किये पाच विक्टे गवाने के बाद राइस बिल्डर्स ने चार वर की समाप्ती पर रन बनाए है चछतिस नए बल्लेबाज कुनाल एवन पवन दूसरा वर लेकर आते वे पहले गेन वहाँ पर स्विच हीट लगाने की कोशिश की इस गेन के उपर परते में श्ठाक रेने लोर फुटास गेनती और स्विच हीट लगाना चाहते लेकिन अपना बोडी बैलेंस इस वक्त खो बैटेते वहाँ परते में श्ठाक रे सिंगल रन इस गेंद के उपर आता हुआ इसको रब 37 पर जा पहुचा है पिछले और में बहुत ही शांदार गेंद बाजी देखने को मिली है योगेश भाले कर दुआ रहा इस बार फोर्स करने की कोशिक की वहाँ पर लेकिन उतनी बहժटर टामिंग नहीं रही है देखना है डिपसे वहाँ पर तुशा शिलके आते हैं उससी बिच एक रन इस गेंद के उपर फोर्स करना चाहते हैं इस गेंट के उपर वहां बले बाज कुनाल एक रन से अपना खाता खोलते हैं वे इस वक्त नहीं बले बाज कुनाल फिर से वहां पर स्विचिड लगाना चाहते हैं बले बाज शौट सिलेक्शन जो है हम देख रहें लगातर उतना बहतर देखने को नहीं मिल रहा है परतमेश ठाकरे दोवारा हलाकि अच्छी बल्ले बाजी अब तक की उन्होंने दो सिक्सर लगा है टीन सिक्सर लगा चुके है लेकिन जिस तरह से पावन के सामने बल्ले बाजी कर रहें और इस बार देखना इसा ही कनेक्ट किया है और ये गें जाएंगी बाउंडरी के बाहर छे रणों के लिए अब जाकर मेरिट पर बल्ले बाजी किये वहाँ पर परतमे श्ठाकरे ने इदा के किस तरह से यहाँ पर ये स्लॉक किया है बैटा की श्ट्रोक डिपी सोर लेक के उपर से गें चले गई ये छे रणों के लिए फिर से फिर से क्या ये गेंद भी जाएंगी बाउंडरी के बार यास लगातार दो गेंद उपर दो सिक्सर अब परतमे श्ठाकरे भी समझ चुके कि गेंद बाजी कहाँ पर हो रही है और किस तरह से हो रही है सिक्सर की मदद से स्कोर अब पचास रण पर पोस्ता हुआ एक सिरफ पूरी तरह से समाले रखा है परतमे श्ठाकरे ने और अब तक बहुत ही बैतने बल्ले बाजी देखने को मिली है 38 पर आई इस वक्त नाबाद है 14 गेंदों का सामना किया और 38 रण अब तक बना चुकिया इस बार इंसाइड और इस्ट्रोक लेकिन इस बार योगेश महाँ पर मौजुद और विकेट गिरता वा परतमे श्ठाकरे की पारी समाप्त होती हुई लगातार दो गेंदों पर दो सिक्सर लेकिन इस बार एवन पवन ने काम तमाम कर दिया हमा बलेबास का इंसाइड और इस्ट्रोक खेलने की कोशिश और एक्स्ट्र कवर पर खाड़ेवे खिलाडी योगेश भालेकर ने कोई गलती नी की और बड़ा विकेट इस्वक गिरता हुआ परतमे श्ठाकरे आओ डोकर वापस लटते हुए एक सिरापूरी तरे से समाले रखा ता जाँ विक्टे गिर रही थी तो अच्छी बलेबाजी भी देखने को मिल रही थी लेकिन इस वक्त आओ डोकर वापस लटते हुए परतमे श्ठाकरे परतमे श्ठाकरे रही थी तो पाच वर किसमापती और स्कूर अब तक बनाए है राइस बिल्डर्स ने पचास रन लास्ट वर में एक बार फिर से गिनबाजी के लिए आते वे योगेश भालेकर पिछले वर में बहुत ही शांदर गिनबाजी देखने को मिली थी नाव रन देकर चार विक्टे हसिल कीती उन्होंने और हैट्रिक भी कम्प्लीट कीती पहली गेन वहाँ पर योगेश की बहुत जादा आप्शन के बाहर की ये गेन वाइट वाइट गेन के साथ अपने ओवर की शुरुआत की ये गेन बाजने इस एक रन की मदद से इसको रब फिप्टी वन पर जा पहुंचा है इस बार देखने हैं वहाँ पर मिश्टा मिश्ट्रोक और विकेट गिरता हुआ कुनाल की पारी भी यहाँ समाप्त होती हुई अगर हम परत्मिश ठाकरे को हटा दे तो फिर कोई भी बल्ले बाज उतनी भैतर बल्ले बाजी नहीं कर पाया है साथवा विकेट गिरता हुआ रैस बिल्डर्स का पाच विकेट अब तक हासिल कर चुके है योगिश भाले कर फाइफर नए बल्ले बाज अब रोशन बल्ले बाजी के लिए आते हुए रोशन समना करेंगे वहाँ योगिश भाले करका अब तक पाच विकेट हसिल कर चुके है एक और अच्छी गेंद वहाँ पर बल्ले के अंदरुनी सिरा लगाता और डॉट गेंद तब तक चैलेंज स्पोर्स के गिनबाजों ने बहुत ही शांदर पाइफर गेंद बाजी की है और साथ विक्टे गिर चुकिया और स्कूर हम देखे तो अब तक फिफ्टी वन लाश्ट वर का खेल चलता वा इसके बाद जो होने वालम काबला है मेहंदर एस्पोर्स और नियू भी इंडियन के बीच में मैच रहेंगा फोर्सिंग श्ट्रोक इस बार लगाया वहाँ पर बले बाज रोशन ने एक रन इस गेंद के उपर इसकोर अब फिफ्टी टू पर जा पहुचा है एक और अच्छी गेंद एक और अच्छी गेंद वाहां पर बार की तरफ इस गेंद को निकाला तहमां गेंद बाज योगेश भाले करने तो बहुत बहुत ही राइस बिल्डर्स के बल्ले बाजी द्वारा फिर से वहाँ पर गेंद हुआ में देखना है गेंद के निची वहाँ खिलाडी और विकेट एक और अपने खाते में लेते वे योगिश्ट भाले कर क्या शांदार गेंद बाजी देखने को मिल रही है छे विक्टे अब तक हासिल कर चुकिये जबकि ये आठवा विकेट गिरता हुआ राइस बिल्डर्स का ये देखिए हमारे एमपैर परलाथ पाडिल इस वक्त कुछ टिप्स देते हुए विकेट कीपर को कि किस तरह से विकेट कीपिंग की जाए अपने जमाने के बहुत ही बहती बहतीरिन विकेट कीपर और बैट्समें रहे चुकिये है काफी बड़ी-बड़ी टीमों से खेल चुकिये हो चाह हम सनी स्पोर्ट्स की बात करें महेंदरे स्पोर्ट्स की बात करें और मराड़ा पंजाब लेकिन खास बात यह रहती है कि रेट के लिए मशूरते वह अधिसाथ वहाँ पर सुचिट लगाने की कोशिश की होँआ पर देखना है किलाली हुआ पर मोजिद लेकिन गेंद तक पहुच नहीं पाहे पवन देखना है तीसरे रन के लिए पल्टे है बल्ले बाज और विकेट गिरता हुआ तो दो रन और एक विकेट इस गेंद के उपर तो आज की दिन का ये पहला मकाबला चाहरा था और पहले बल्ले बाजी करते हुए रैस बिल्डर्स ने रन बनाये है 54 और 55 का टार्गेट रहेंगा चेलेंज इसपर्स के सामने एसे यूर भी वीडियोस के लिए चानल को सब्स्क्राइब करो और पैल आइकोन को दबाना बिल्कुल मद्मुल ऐसे योर भी वीडियो के लिए चानल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को दबाना बिलकुल मतबूर ऐसे योर भी वीडियो के लिए चानल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन को दबाना बिलकुल मतबूर आए तो आज के दिन का दूसरा मकाबला और दोने कैप्टन आज चुकिया है मेंदरे स्पोर्स के कैप्टन शुरेश पारदी और न्यू बिंडेन के कैप्टन हैदर सयद राहूल पाडिल और कैलाश नाइक इस वक्त हमारे टॉस बॉक्स में है ये कॉइन दिखा दू एक तरफ है भाविक मंडप डेकोरेटर्स और दूसरी तरफ है डीजे दिपेश डीजे दिपेश कहना है यहाँ पर शुरेश पारदी का और आया भी है डीजे दिपेश खुब खुब धन्यवाद राहूल पाडिल जी और जादूगर गिंदबाज कैलाश नाइक तो दूसरे मकाबले का यहाँ पर टॉस किया गया और टॉस जीता है महेंदरा स्पोर्ट्स के कैप्टन शुरेश पारदी ने शुरेश पारदी इसको मेरे साथ है टॉस जीता है सबसे पहले यह बताए कि टॉस जीता है क्या करने जा रहे हो फिल्डिंग करने का आपने फैसल लिया है जिस तरह से हम देख रहे कि इस सिजन न्यू बिंडियन के जो बले बाजी काफी मजबूत है तो यह बताए कि कितन इस सिजन तोड़ा सा अलेट एक्षन में आई यह बताए कि और आपको छोड़ कर वह कौन से गिंडबाज जो कम से कम रणों में रोकें न्यू बीडियन को निकेश है और है दो बॉलर देखें अगर हम शुरेश पारदी की बात करें तो इस गरांट पर और और सभी गिलां चशक है और जो आपका बिल्किल होम ग्राउंड ही हम कह सकते क्योंकि आपने महेंदरा स्पोर्स के लिए काफी वक्त इसी ग्राउंड पर दिया है तो कोई प्लानिंग की और किस तरह से विकेट का फाइदा उठाना चाहेंगे प्लानिंग तो कुछ नहीं है लेकिन अभी कैस यह डिव जरा ओए पोजिशन इजरा थंड तवान तवरन थंड है इसलिए अगर आप इस अहम मैच में अगर आप टॉच जीते तो आप क्या करते बले बाजी करते यह बताए कि आज पूरी टीम कंप्लीट है जरूर और यह जो मैच हम देख रहें मेहंदर स्पोर्ट से आपका मैच है कौन से ऐसे बले बाज रहेंगे जो शुरुआती हो और मैं आपको फ्लाइंग स्टार्ट देंगे फैजान है मतिन भाई है उमर खान है बाबा है तो दोस्तों अभी अभी यहाँ पर टॉस किया गया है और टॉस को जीता है मेहंदर केप्रण शुरच पारदी ने और पहले गिंदबाजी करने का फैसल लिया ओर टू कमेंटरी बॉक्स कर बाए है आज़ को जीता है तो दूसरी इनिंग की शुर्वात होती वी और टार्गेट जो है चैलिजी स्पोट्स के सामने डबल फाइफ पच्पन रनों का टार्गेट है दोने उपनर बलेबाज सचीन बुईर और प्रितेश पाडिल गेंद बाजी में पहला और लेकर आएंगे पर्थमिश ठाकरें बलेबाजी तो बहुत ही बैतरिंग देखने को मिली है पर्थमिश द्वारा गेंद बाजी की शुरुआत करते हो पहली गेंद वहाँ पर और पहली गेंद के उपर विकेट कोटन बॉल्ट पहली गेंद के उपर विकेट हासिल किया वहाँ पर पर्थमिश ठाकरें ये देखे किस तरह से आउट हुए वहाँ पर सचीन बॉर्थमिश बाजी में पहले गेंद के उपर विकेट हासिल किया उन्होंने सचीन बॉर्थमिश कोटन बना पहली गेंद के उपर आउटो कर वापस जाते वे तो जिस तरह से रैस बिल्डर को शुरुआ चाहिए तो उसी तरह से शुरुआ दिला या पर पर्थमिश ठाकरें ने पहली गेंद के उपर विकेट हासिल किया नया बल्यबाज अब इस वक कमेंटरी बॉक्स में योगिश चिकने मैंन फ्रम वलुनागर इस बार बहुत बढ़िया तरीक इस मापर इस गेन को नीची बैक लिप से खेल दिया है मिड़ाफ की दिशा में मापर और सिंगल रन पुरा करते हुए मापर परता परशांत पाडिल इस एक रन की मदद से खाता खुलता हुआ चैलेंज स्पोर्स का और परशांत पाडिल का इसके बाद महंदरा स्पोर्स और न्यू बी इंडियन की बीच में मकाबला रहेंगा जहां टौज जित कर पहले फिल्डिंग करने का फैसला लिया है महंदरा स्पोर्स के कैप्टन शुरेश पारदी ने इस बार कट कर दिया इस गेंद को वहाँ पर और गेंद नॉन निश्टा बॉंडरी के बाहर जाती हुए चार रनों के लिए बहुती खुबसर तरीके से वहाँ पर ये इस ट्रोक को खेला है बले बाज प्रितेश पाडल ने ये देखे किस तरह से वहाँ पर कट कर दिया इस गेंद को और दो खिलाड़ी की दरार हमने से गेंद फरार चार रनों के लिए इसकोर पाच पर जा पहुचा है एक विकेट गवाने के बाद चैलेंज स्पोर्ट्स इस बार स्वीप करने की कोशिश की वहाँ पर लेकिन लगिस्टम से बाहर ये गेंद वाइट जिस तरह से पहली इनिंग में हमने देखा कि काफी वाइट गेंद भी की गई चैलेंज स्पोर्ट्स की तरफ से लेकिन अच्छी गेंद बाजी भी देखने को मिली है तो यहाँ पर हम देख रहें कि इस बार में पहले बार में परतमिश ठाकरे ने भी वाइट गेंद की वाइट गेंद एक ज़ादा तर की गई है नीची बेकलिप से एक बार फिर से वहाँ पर इस गेंद को खेल दिया है बलेबाज पृतेश पाटिल ने अच्छी बलेबाज ही देखने को मिली जा पिछली गेंद के उपर एक बाउंडरी लगाए थी इस बार नीची बेकलिप का इस्तिमाल करते वे बलेबाज इसकोर साथ पर जाप पौचा एक विकेट गवाने के बाद परशांत पाटिल सामने करेंगी इस बार आले बले से इस गेंद को खेल दिया वहाँ पर तो पहली गेंद के उपर विकेट गिरा उसके बाद दोने बलेबाज थोड़ा सा संबल कर खेलते वे पिरतेश पाटिल और परशांत पाटिल ज्यादा तर हम देख रहे हैं कि उतना बड़ा रिस्क नहीं ले रहें नीची ब बले बाजी कर रहे हैं कि फिर से अच्छा इस्ट्रोग मिडल बहुत बढ़ी है तरीकी सब्सक्राइब इस वक्त प्रितेश पाटिल तो पहले वर की समाप्ती और इसको अब तक बना है एक विकट गवाने के बाद चैलेंज स्पोर्स नौरन पच्पन रनों का टार्गेट है चैलेंज स्पोर्स के सामने और पहले वर में सिर्फ नौरन आरेट विकट भी हासिल किया है पर थमिश ठाकरेने अभी भी क्रिस पर अगर हम देखे तो चैलेंज स्पोर्स के दो बहतीरिन बलेवाज मौजूद है पिरतेश पाटिल और पर आपन पहातोई जय बजरांगे चैशक 2020 या चैशका मदे आलेले सर्व खेलाडू मित्रांचे उपस्तित मानिवारांचे पाउनेंचे और क्रिकेट रसीकांचे मनपूर्व कहरतिक स्वागत तर पहला सामना अथिशे जबर्दस्त जबर्दस्त मुकाबलाईते पहला मिलतो शाष्टकार्ण के समाप्ति इन तर चुपन ना धावा दावाच पलकार होते आनि पंचा वन ना धावाच अवड रहे और नौप पणन ची जेम तेम सरा सरी गाठाचे तैचे पहले शटकाच सरा सरी तर जेम तेम गाठली ले आनी एक विकेट सुद्दा गमावली ले तर प्रशान्त एक तंत्रशुद्ध फलंदाज, मैं फ्रोम ओढ़नोंगर, नकीच ओढ़नोंगर गाते एक तंत्रशुद्ध सलामी वीर, मनों तेजी ख्याती आए, आनी चैलेंज संका में खेलताना सोता है, ताच्या फलंदाजी वर बरिशी मदारास्ते, आनी इते बगुए आता एक विकेट गेलान अंतर, वन डाउन चा पोजिशन वर अलेला है प्रशान्त, कशा रिती ने, ही भागे दारी होते है, साजे दारी होते है, नौपईंट पन्नाची साराशरी गाठाची, पंचावन धावान लक्ष अववान पार काराईचे, तो गोलंदाजी मार का पहिला चिंडू और जबर्दस्ते शुरुवात के लिए अक्रमक शुरुवात के लिए प्रितेश ने, भुक्याची सुसना दिलेले कि नहीं, या शटकानां तर आमे आता मातर थामनार रहे, अमची गेर चेंज करना रहोत, और पहिला चिंडू और एक शौट-पिट चिं योगिश पुर्ण एक राइटर मोर्ड विकेट चामारा, आता मातर दिशाहिं चेंडू, दिशा भरकट लेला चेंडू, उज्वाइट खूब बाहर चेंडू, पंच निखलेश, बजा के संक्ताहिट के हाँ, भाइट चेंडू, एक कवांतर धाओ दाव संक्याचा लेले आता है, आप जाओ ताहिए, इस पूपध है गुण लेखक, मैयूर, आप फुर्ण है, योगिश ऑते हैं, भागिया कमबेक करते हैं, का है पुर्ण है, वाइट अटा मतर मिस्टाइम, स्वाता गोलन दाया प्रतीमसा प्रयात ने केला होता, स्वाता चेंडू पॉलो थू यह गोलंदा जाला शंबम तक्क आपली योगदान देना जाप परायत ने कवल उते भगा तान्ची पाठ फटली जात्या द्री जात्या पाठे रख्यान करून त्यांची अच्या सव करें करून अर्थिशे और channels परायत ने केला होता त्य ते अ जिवन्दार मन्ता एनार राई याला मात्र चांगला प्रयातन अथ्लाटिक एपड दोन धावा मात्र अपला खाते माधी दोड़तोई प्रितिश पुन्नाईग दा योग इस सजोते पुन्हाइद उज्वाशी बाहर जेंटो आता मात्र ड्राईव के लेला है जातो एश्ट्रा कवर डिप एश्ट्रा कवर ला दिए शेत्रक्षेक हाए तो पुर्ण दोन धाव पूर्ण कि आउसंके आठरा बरोबर सरा सरी राखले लिया है दोनी फलंदा दानी मात्र निराश के लोत सचीन याने को पॉटन बॉल्ड जाला होता जिरो भुपला घेवन परतला होता इते बगुया योगिश कि आता मात्र उज्वाशे बाहरे चेंडुले स्लोक स्विप करने दा प्रयादना मात्र चेंडु जातो है सिमा रहे से बाहर चार दावन सथी चवकार अजीबो गरिपत कहा अब स्था खूब बाहर चेंडु होता अनि तयाला उढ़ून गेत लेला है जो जोनुका जाडु चेंडु सीमा पार जातो है सवकार साथी दाव संक्या मेरी संक्तेज की चव बावीस धावाद आले आता परेंत तर जैवाजरंग मित्रमंडल टेमघर पाड़ा भादु और आयोजित जैवाजरंगे चेशक दोन अधर 23 मदे स्वागत है वर्षया चे शुर्वाति ला पुर्णा निख्राइज बजागे संक्तेज कहा वाइट चिंडू अथिसे खराब शटक मनावला के लिए दोन चवकार दोन वाहीड सरुकाई घडले या शटका मदे एक जेल सुद्दा सुट लेला है बंची गोलन दाजे सब्सक्राइज बाहरे चेंडू आत्ता मात्र अप्रते मसा वीराट कोली चाह अंदादाने चेंडू लास्ती मारेशे बाहर पाटोलाई शटकार कहाई फटकाई कहाई नजाकता है कहाई ते टाइमिंग है अप्रतिम पुर्णा है योगे इस्ट जोते प्रितेश सटी पुना हीता हुजुषाइची जब आहरे चेंडू आत्ता मात्र चुकी हो नार नहीं मागारी परताव लागेल प्रितेश याला दुस्रा हद्रा कि मयूर आताप रेंते प्रितेश यनी किती ढावां चयक दन दिलाओ कि चोवीश धावा अनि धाव पलकार धावा है एक उन्तिस बागा एक उन्तिस मदूने एक ट्या प्रिटिश यानि चोवीश धावा जोग दन दिल फक्ते गियर तो प्रशान्द आए जानि तर ला स्ट्राइक देने जा परहतने के ला कि वा विकेट शाबूर ठेवने परहत ला धावां ची अक्षरीया लोगेलूर जाले ले हैं अन्तिस मातर कुंता गोलनदाज थो एनार है त्या गोलनदा थो जा ऐनार है और खुप सारण दबावात थो जानार बपहरता है कारण पर्षट चाण स्थीर में गावा हैं त्यान दुश्या फ़र्टिस दमदात पू मक्राइ्स का राओ कि आर राओ का व narrative तर हम सतार्पर करिया खुटना आर पांका राओ कि यूदो तर依ा कि यूदग उंदेस्ट का यूदिख सरवार तर है कि अटा राओvoll कि पका अइयित एगी ङूय किया जा तुटब मेज़ट शफे नहीं टार तर Vorteology की ले है झाल परशांत्य आलास विक्रट ची किमत महीत हैं मुल्य महीत हैं मनुन खुटलाय प्रकाने धोका पतकरत नहीं जो परेंत अपन खेल पट्यों रहाना अरुतों परेंत नकीज विजया पर चाह समीव जाने परहतने असल मनुन धोका पतकर लानाई पहले चेंडू पसन जर आपन प्रश्यान जाने खेल तरह यह किरी दावान वर जास्त भर दिलेला है कुट्टे इस मोठाबट का खेलना प्राइतने केला नहीं त्या उलर जरा आपन बगित लेतर प्रितिश याने पहले चेंडु पासन आक्रमन केला ला ओता अरी तशी तरह ने प्लंदा जी किले कि अब्सक्राण बगिताओ करें नहीं तुम्हां ठाइमिंग को आड़ी तुम्हाला दोकानिर्मान हो शकते अलकातने छेंडु लाखेलन काले एतो है डिप मीडविकेट चा शेत्रक्षक एतोई वाइडिज लंगन ला अनि चांगले शेत्रक्षक करतोई मात्र कुटले प्रकारी धोका पत्कुरी चितनाई दोनी फ्लन्दाज अलक्या अताने चंडूला खेलून काड़ताई आनि यागदी सहज लक्षा चा पाठलाक करताना द अनि ना ना उलक्या आताई तोई वहां किती वलं गेतला आता चंडूला पडलान अंतर आउट स्विंग जाले ला है डावकुरे प्लनदाजा साथी खूब बाहर निगाले ले चंडू अनि असे चंडू प्लन दाजा खेलताना कधी ही त्राज दाय खरता स्ताथ अनि तैस कि दौसंगे टीटीस कि दुस्रा कि गुलंदा जी मर्गावर पुन ने अग दा प्रतमेश अता मात्रा उख करने द प्रयतने के ला होता चेंड़ बैच्च पठत येतना ही अग दिस हो में किरकेट जालो है माहित है कि आप लेला अवानज परेंथ पोस्ता ना, काहित राज हुनार नहीं, करने दुस्त्रा सट का म मध्या एक अदरी वीस धावा कुटले गे किले होता आ अशारीती ने पंचान चाहे शेर आई तो इस चटक संप्लाइब तीन शटक संप्लाइब तीन शटकार चाहे शमापती ने दावसंग का इस तो तीस अजुन ही 21 जावां चे गरज है चेंडू शेश है ते अठरा अठरा चेंडू एकवीज आवा मित्रा नहां क्रिकेट आए कधी टर्नींग घेऊ सकते है उलट फेर हो शकते याँ शटका मते फक्त पास धावा ले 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 तकंजू शेश है शटक टाक ले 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 अनि अश्य शटक टाकाव लागती लिया नंतर एक दोन गोलंदा जान्ना जेने कोरूं शेवर्चे शटका परें ते सामना ओडला जाईल तानला जाईल आनि प्रे तर धावसं के जाले ले ती चाव तीस एक विस दावांचे गर जाया ता परेंत आठरा चेन्डू शेश हैत निक्रेश बाजागे मुख्य पंच अनि स्क्वेर लेगला बन वक्तों उत्कुष्ट एस्टी रक्षक प्रलाद एकविश धावा अनि प्रेश पैनल्ट चे डोन न धावा अमा अमचे परेंत महाईती आली ले ता उशंद कि अजले ले आमी चेटीस असर रती ते नोन के लए दोन इश्ट्रा एक अंदर एक वीच दावंचे गर जाया अठ्टा जेंदो एकोने धावांची गरज पर्देजे निया मगदी काटे को रहे जए बजरंगे चाशिक दोन अधार तेविच्चे कुठला तेरी नीमा मदे असंग बस लेला नाही बहरावा खेलारों मला तेरी वाटे नौता इते समाल चुन कक्षा तानी तेचे मुलिया संगा दोन धावां तो दंड़ ठोटावने अतालेला है अनि बगाते दोन धावा किती महत्वाचा है इती आता तेना समझत तसल तेच किम्मत का है थे अक्षय ठेटे गोलंदाजी मारगावार हो हाल क्यातानी चेंड़ खेलू काने प्रायतने कहला दामां तो इनसाइड एज लगली होती कुटला प्रकार दोका नाहीं थी ते दोका पतकरेत ही नहीं दोनी फलंदाज लक्षा परेंता अता मक्दी सहज जाने प्रायतनाशल कारें दुश्राश अटकाता त्यांच सामना बरपूर्शा जानी कवर के लेला है वीस धावा कुटला के लेला है प्रिटेश याने त्या मदे मात्रों एक अक्रमन केला होता अक्षे थेटे पुन्नाइक दा राइटम अत्ता मत्र एक वेगवान चेंडू अप्रती मसा मात्र डावेस्टी चा भायरी चेंडू असले ने पंचान नी या चेंडूला वाइड होशित के लेला है अत्तिशे वेगवान चेंडू फलंदाज ला वाटलन नहुते कि अक्षे पुन्नाइक दा अक्षे वेगवान चेंडू आता मत्र डावेस्टी चेंडू प्रायथ ने केला होता चेंडू बाट चा पट्ट नीट सा आलेला नाही एक चा धाव दावसंक्या एक कोंचालीस सोला दावान चे गरज आया जून ही प्रशान्त बगुया सलामी नंतर वन डाउन चेंडू पोजिशन और आलेला फलंदाज सांगले रिदिने खेलतो है भले दावा देचे खात्या मदे नस्तील मात्रे एकीरी दावान और भर देऊन स्ट्राइक रूटेट करने प्रायथ के लिए आता मात्रस अपने हाथ खोले लाए दानी शोट अप पूल के लिए चेंडू जाते है और पार्क शटकार अगा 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 अशे जे फलंदा दसतात ना स्वता दी नजर बसा उतात टाइमिंग हेतात अनी जे वहा संदी मिले ते वहा अक्रमन करतात जसे कि अंतराश्टी क्रिकेट में दावन बक्तो रोहित शर्मा शुर्वा दिला टाइमिंग हेतो वेल हेतो नजर बसा उतो आनी जवह खराप चेंडू एक खाद एतो बोलन दादा तासा मात्र खरफूस समाचार गेतात परशान ने तासा समाचार गेत लेलाए स्वाक्षी के अनलाद प्रहात न चेंडू अदल तो शरीरावर होचीची संदी नहीं हीट होत नहीं है पंचानी लेग बाईची खुन केले मंजे कुटले प्रकार बैटलाच सफर्षे केलाना उता पाईचीचा धोका तिते निर्वान धाला असता धाउसंक्या शेच अलिस नव दावांचे गर जाया अता पत्त पक्त कदाचीच एक शटक मलाद रवाट शेवर्ट्स राखुन जिंक्नियाद मनसुबा दिस्ते अनि तसी शुर्वाति केले ले तसे प्रहतने पाहला मिलता आतरो गोलंदा जाने तसे प्रहतने करायला हो अ आता मात्र प्रतिमसा पटका शेत्रक्षक बनेल प्रेक्षक अनिचे इंडुजाई स्थीमाराशे भाहर शटकार पक्त तीन धावांचे गर जाए मयुरिष एंचा मातर थोड़ासे कष्ट थोड़ासे महिनत आचो लेले आए आमचे गुन लेख काची लगातार दोन मोट्टे पटके आले त्याना आंतर बाहरा धावा काउन करायला लागला मयुरिष आमचे गोल्डर फिंगर योगेश भालेकर जर अपन शित्रक्षे कांचे बॉड़े लेंगे विजब गितली तर आते त्यानी मातर पूर्णा आया सामन्या वरून जसकाई अंग काढ़ लेला है विकेट ची गरजोती विकेट घेन गरजेश होता मातर पहला प्षटकात एक स्वस्ता बाद जाला होता सलामीर सचीन त्याना तर जर साते तर आखलास तो गोलंदा जाननी विकेट गरजोती तर आते पहला होता सामना चुर्शी साप लेला पहला मिलुशकला अश्ता तेवा चेंडुला सिमारेशे बहाईर शटकरा ने पाठावलेलाई अशे जेवा टीमोर को होई सांगिक कामगिरी होई तेवा संग तुम्छा जिंकेल और तुम्छा संग जिंकु शक्तो जोज भरामादे आता या संगाला इसे खेल कराई चांगला रोशन गुलंदा जिमार गवरे तोई मोटा फटका अरे हाँ चेंडुजा तोई सिमारेशे बहाईल अरे हाँ संग सुद्धा हो तोई या सपर्दे तुम्छा